Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे sarojini naidu की poem summer woods के बारे में। sarojini naidu एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, फेमिनिस्ट, पोएट और ओरेटर थी, जिन्हें भारतीय कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। प्रेजेंट poem summer woods में पोएटिस की ये इच्छा बताई गई है कि वो डेली लाइफ की भाग दौड़ से बचना चाहती हैं, कहीं दूर जाना चाहती हैं और प्रकृति के बीच ही अपनी लाइफ को स्पेंड करना चाहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Oh, I am tired of painted roofs and soft and silken floors. तो पोएटिस कहती है कि वो इन रंगी हुई छतों से बोर हो चुकी हैं, इस सॉफ्ट और स्मूथ फर्शों से उब चुकी हैं। यानी वे इस शहर की ज़िंदगी से उब गई है जहां फर्शें सीमेंटेड होती हैं, कलरफुल बिल्डिंग्स होती हैं। इन मटेरियलिस्टिक चीज़ों से वो बोर हो चुकी हैं। And long for wind blown canopies of crimson gulmohar. Long यानी तरसना, कैनोपी यानी त्रिपाल और क्रिम्सन यानी गहरा लाल। और वे गहरे लाल रंग के गुलमोहर से गुजरती हवाओं के लिए तरस रही हैं। यानी वो नेचर के पास जाना चाहती है और यही रियल ब्यूटी है। Oh, I am tired of strife and song and festivals and fame. तो नायडू कहती हैं कि ओ, मैं इन विवादों से और गानों से, त्योहारों से और ख्याति से, प्रसिद्धि से उब चुकी हूँ। यानी लोगों के बीच रहना अब उन्हें पसंद नहीं, क्योंकि ये सब चीज़ें मनुष्यों की बनाई हुई है, जबकि प्रकृति भगवान की देन है। And long to fly where cassia woods are breaking into flame. Cassia एक तरह का पेड़ है जिस पीले रंग के फूल उगते हैं। वुड्स का मतलब यहाँ पेड़ है, नेचर है। और पोएट उस जगह उड़ान भरने को तरसती है जहां कैसिया पेड़ों का झुंड हो, उसके पीले फूल किसी फ्लेम से कम नहीं लगते। Love, come with me where koels all from flowering glade and glean, far from the toil and weariness, the praise and prayers of men. तो स्पीकर अपने प्रेमी से कह रही है कि प्रिय मेरे साथ चलो, जहां कोयल हो जो फूल देने वाले वन के मैदानों और फसल के मैदानों से आई हो। चलो हम यहाँ के परिश्रम, थकान, लोगों की प्रशंसा और प्रार्थनाओं से कहीं दूर चलें। Oh, let us fling all care away and lie alone and dream beneath tangled boughs of tamarind and moulsiri and neem.
तो स्पीकर अपने प्रेमी से कह रही है कि सारी चिंताएं परवाह छोड़ दो और बस मैं और तुम अकेले कहीं सपने देखेंगे। इमली और मोलसिरी यानी सदाबहार वृक्ष और नीम के पेड़ की उलझी हुई शाखाओं के नीचे हम सपने देखेंगे। And bind our brows with jasmine sprays and play on carven flutes to wake the slumbering serpent kings among banyan roots. और हम दोनों अपना सर या माथा जैस्मिन की टहनी पर टिका कर रखेंगे और नक्काशी की हुई बांसुरी बजाएंगे जिसमें बरगद की जड़ों पर जो मणिधर नाग या सांप सोए होंगे वे सब जाग जाएंगे। And roam at fall of eventide along the river's brink and bath in water lily pools where golden panthers drink. और हम लोग नदी के तट के किनारे इवेंटाइड यानी लेट आफ्टरनून के बाद से नाइट फॉल तक का समय, तो हम इस समय नदी के किनारे घूमेंगे और पानी में जहाँ लिली के फूलों की सुगंध होगी वहाँ नहाएंगे जिसमें गोल्डन पैंथर्स यानी चीता या तेंदुआ पानी पीते होंगे। You and I together love in the deep blossoming woods, engirt with low-voiced silences and gleaming solitudes. तो मैं और तुम इस घने गहरे फलते फूलते जंगल में प्रकृति के बीच एक साथ प्यार करेंगे और हम धीमी आवाज़ों की शांति से और चमचमाते एकांत से घिरे होंगे, क्योंकि ऐसी जगह पर जानवर और पक्षी तरह-तरह की आवाज़ें निकालते हैं जो धीमी आवाज़ कही गई है। और आखिरी lines, companions of the lustrous dawn, gay comrades of the night, like Krishna and like Radhika, encompassed with delight. तो हम इस उज्जवल या ब्राइट उषा या सुबह के साथी हैं, हम रात के खुशमिजाज साथी हैं। जैसे राधा और कृष्ण आनंद से हर्ष से घिरे हों। तो उन्होंने खुद को और अपने साथी को कृष्ण और राधा से कंपेयर किया है और इन्होंने प्रकृति के बीच जीवन को बड़े ही सेंसुअस रूप में कविता में प्रस्तुत किया है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.